सब्सक्राइब कीजिए दी एंड़ पोडल यूट चैनल और बेल आइकोन दबाएए सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियो देखने के लिए हेलो दोस्तों मैं हूँ लकी और आज आप देख रहे हैं दी एंड़ पोडल यूट चैनल और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप क्लोनिट एप का उप्योग करके अपने एक फोन के सारे डेटा को दूसरे आपके जो नया फोन होगा उसमें आप कैसे ट्रांस क्लोनिट एप खोल लीजिए दूसरे फोन में क्लोनिट एप खोलने के बाद आपको चूज करना है सेंडर और किस फोन से आप सेंड करना चाहते हैं और किस फोन पर आप रिसीव करना चाहते हैं यह चूज करने के बाद आपको फोन जो आपका है एक फोन को दूसरे फोन से connect करना पड़ेगा जैसे कि आप screen पर देख पाएंगे कि यहां पर बस एक phone का hotspot on होगा और दूसरे phone के wifi से आप connect हो जाएंगे जैसे कि देखिए यहां में tap करके और यहां वे connecting बता रहा है तो connect होने के बाद बस okay कीजिए अपने first phone पर और आप second phone पर देख पाएंगे सारे डेटा को जैसे कि contact sms mms call log apps system settings photos videos और music तो आपको इन मिस से करना यह है कि आप अपने first phone को side में रख दीजिए और दूसरे phone पर डेटा को चूज कर लिजे कि कौन सा डेटा आपको चाहिए अपने second phone में first phone से तो बस मैंने यहां चार call log नहीं चाहिए मुझे photos music और videos means के all over जो चीज आपको चाहिए वह आप टैप कर लिजे और choose कर लिजे तो टैप करने के बाद right का symbol आ जाएगा और बस start button पर टैप कर दीजे तो start button पर टैप करने के बाद जो आपका data है automatically transfer होना सुरू हो जाएगा आपके second phone पर first phone से आपने जैसा कि देखा अभी तक में कि यह बहुत simple और easy है करना तो कोई भी से कर सकता है तो चलिए मैं इसको करता हूँ skip और आगे देखते हैं चलिए दोस्तों यहां हो चुका है मेरा data बस complete ही होने वाला है और complete हो चुका है और apps में जो यह icon है उस पर tap करके आप देख सकेंगे कौन से app नए हैं आपके phone में जिसे आप install कर सकते हैं और install का option भी साथ में आपको मिल जायागा apps के नाम के बगल में तो अगर आप करना चाहते तो करिए otherwise finish button पर tap कर दीजे finish button पर tap करने के बाद बस आपका जो first phone का data है जैसे के video call log call history photos सारी चीज़े आपके second phone में आ चुकी है तो अब आप अपने first phone को कर देंगे side में और आप अपना नया phone यूज़ कर सकते हैं आपने सारे पुराने data के साथ जैसे कि मैं आप अगतात हूं यहां के application पर आप इस्टॉल भी कर सकते हैं automatically अगर आपके नए phone में नहीं है जो आपने पुराने phone से लिया है अभी तो बस उसके लिए steps follow कर लिए थोड़े बहुत और आप इस्टॉल कर पाएंगे आसानी से अपने smartphone पर तो फिर तो चलिए दोस्तो यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और ऐसा ही अगले नए वीडियो सदेखने के लिए आप हमारे चैनल पर आते रहें इस वीडियो को लाइक करना ना भूने हमारे चैनल को subscribe कर लीजिएगा ताकि आप ऐसा ही नए वीडियो देख पाएं चलिए दो पेड़रो आपका का कैसा नश्मान कर भाटी प्योर्स के अऽेड़ कर भाटी कर दो दॉटी कर देसे निक स्वेड़ का यंजां।